जय हिंद दोस्तों। चलिए दोस्तों बात करते हैं इस क्वेश्चन के बारे में। इस क्वेश्चन में क्या कहा गया, the angle of elevation of the top of a building from the foot of the tower is 30 degree and the angle of elevation of the top of the tower from the foot of the building is 60 degree. If the tower is 50 meter high, find the building. यानी कि एग्जामिनर ने क्या कहा कि भाई एक टावर है मेरे पास में, वो कितना है, 50 मीटर का टावर है, और एक मुझे बिल्डिंग दी हुई है, माना कि ये बिल्डिंग ये है मेरे पास में, और ये कितनी है, h metre की बिल्डिंग है। अब इन्होंने क्या कहा, the angle of the elevation of the top of a building elevation of the top of a building from the foot of the tower is 30 degree. यानी इस टावर के अगर मैं इसे फुट से देखूंगा तो एंगल कितना बनेगा मेरे पास में आपका 30 डिग्री बनेगा। And the angle of elevation of the top of a elevation top of a tower from the foot of the building is 60 degree. यानी बिल्डिंग के फुट से टावर देखेंगे तो कितना एंगल बन रहा है आपका, वो 60 डिग्री दिया हुआ है। If the tower is 50 meter height, 50 meter height, then the find the height of the building, मतलब बिल्डिंग की हाइट फाइंड करनी है, दिया हुआ है। तो मुझे पता है कि भाई ये मेरे पास में ए होगा तो ये मेरे पास में बी होगा, ये मेरे पास सी होगा, ये मेरे पास में डी होगा। अब इस अगर मैं ट्राइंगल लूँ, इन ट्राइंगल ए बी और सी, तो इसमें एंगल जो बी होगा वो मेरे पास कितना होगा आपका 90 डिग्री होगा, ये वाला। और इसमें जो थीटा दे रखा है वो कितना होगा इस ट्राइंगल के अंदर मेरा 60 डिग्री है। और मुझे जो फाइंड करना है इसमें आपको फाइंड करना है बी सी, ये लेंथ फाइंड करनी है। तो मैंने लिया अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन ATQ, ये ए बी अपॉन में मेरे पास में आ जाएगा बी सी, ये मेरे पास हो जाएगा आपका कितना tan 60 degree. Tan 60 degree कहाँ से है, एंगल मुझे दिया हुआ है और ये परपेंडिकुलर अपॉन में बेस है, यानी कि लंब बटे में आधार है, तो वो टेन थीटा होता है, यानी कि 60। तो ये मेरे पास 50 अपॉन में बी सी इक्वल टू में 60 क्या होगा, अंडर रूट 3 बाय में 1। इसे मैं इसे क्रॉस मल्टीप्लाई करूँगा तो बी सी इंटू में कितना हो जाएगा आपका √3 इक्वल टू में 50। तो बी सी की जो वैल्यू आएगी वो मेरे पास आएगी 50 बाय में आपका √3। ये मेरे पास में इक्वेशन क्या होगी 1। अब मैंने क्या, मैंने दूसरा ट्रायंगल को पिक किया। अब वो ट्रायंगल जो पिक किया मैंने वो ये वाला ट्रायंगल लिया, ये वाला, यानी कि इन ट्रायंगल In triangle D C और बी। तो इसमें देखिए डी सी अपॉन में बी सी is equal to में 10 और एंगल कितना दिया हुआ मुझे इसमें 30 डिग्री दिया हुआ है। तो डी सी की वैल्यू कितनी है मेरे पास में आपकी, एच मुझे निकालनी है, बी सी कितना दे रखा है मुझे, ये गिवन दे रखा है तो 50 और बाय में √3 मैं डायरेक्ट रख लूँ, is equal to में 10 30 कितना 1 बाय में √3। इसको मैं सॉल्व करूँगा तो ये √3 ऊपर चल जाएगा, यानी √3 अपॉन में कितना हो जाएगा आपका इंटू में एच अपॉन में कितना जाएगा 50 is equal to में 1 बाय में √3 हो जाएगा। इसको इससे क्रॉस मल्टीप्लाई करूँगा तो ये मेरे पास में 3h हो जाएगा बराबर में 50 हो जाएगा, यानी h equal to कितना हो जाएगा 50 बाय में 3 हो जाएगा मीटर। ये मेरा इसका क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा जो एग्जामिनर ने मुझसे पूछा हुआ है। क्या पूछा हुआ है, इसकी बिल्डिंग की हाइट पूछी तो 50 बाय में 3 मीटर इसका करेक्ट आंसर होगा। I hope आप सभी को ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। जय हिंद, जय भारत।